जै जिनेंद्रग काफी लंबे समय के बाद में दो प्रतिकमर सुत्र अर्थ की वक्षा आज हम लेने के लिए आये हैं लेकिन फिर भी हम आपके साथ में जूड़े हुए थे जो सराक छेत्र में प्राचीन जैन मूर्तियां और प्राचीन देवल यहां पर पाये जाते हैं उनका दिगदर्शन आपको कराना भी बहुत जरूरी था ताकि आपको यह बताना था कि यह छेत्र नौमी दश्मिशतादी में जैन ध्रम का एक प्रसिद्ध केंदर रहा था एक जालो जहाली था इस छेत्र में जहां पर सराक जाती का एक बहुत बड़ा प्रभुत्व था और उनोंने इस स्थान पर अनेक प्रका के मंदिर बनाये थे और उन मंदिरों में तिर्थंकर भगवन्तों की प्रतिमाओं को प्रतिष्ठित करवाया था चलिए आज की कक्षा हम प्रारम करते हैं अनत्त शुत्र से पिछली कक्षा में हमने थसुत्तरी शुत्र का वर्णन किया था चिंतन किया था अध्यान किया था उसमें ठामी काउस सग्गम शब्द आया था यानि हम प्रतिग्या करते हैं कि हम काउसर्ग करेंगे अब कायुत काउसर्ग का भी हमने उसमें आपको अर्थ बताया था कायुत सर्ग का अर्थ होता है काया का उत्सर्ग कर देना यानि काया को छोड़ देना काया को छोड़ने का मतलब है अपने शरीर को मृत प्रयाय बना देना लेकिन जीवित रहते हुए अपने शरीर को मृत कैसे बना सकते हैं जो जब मृतिव आती है जब एक मृत शरीर होता है उसकी ना तो सांसे चलती है ना किसी प्रकार का हलन चलन शरीर में होता है लेकिन हम जीवित अवस्था में रह करके जब कायोत सर्ग करते हैं तब हम अपने शरीर को मृत कैसे बना सकते हैं तो यहां पर शाष्त्रों में जो कायोत सर्ग की परिभाशा है वो काया के प्रति आसक्ति को छोड़ना होता है यानि कायोत सर्ग के दौरान हमें शरीर पर जो ममत होता है हमें शरीर पर जो आसक्ति होती है उसको हमको छोड़ना है यहां तक कि अगर हम कायोसर्ग कर रहे हैं और यदि हमको मच्छर भी काटे तो भी हम जो है अपने शरीर का हलन चलन बिल्कुल भी नहीं करें तो अब शरीर में यह शरी तो जीवित है तो जीवित शरीर में कुछ क्रियाएं भी होती हैं तो उन किरियाओं को अपवाद के रूप में इस अनत्थ सुत्र में बताया गया है कि हम कायुत सर्ग के दौरान यह छूट रखते हैं यह छूटे हैं यह आगार हैं अपवाद हैं यदि यह हमारे कायुत सर्ग के दौरान हमारे शरीर के दौरा होती हैं तो हमारा काउच सर्ग भंग नहीं होता तो यह छूटे कितने होती हैं यह छूटे जो होती हैं यह 16 प्रकार की होती हैं तो 12 जो हैं छूटे वो इस पश्ट रूप से दिखाई पड़ती है यानि उससी एरम से लेकर के यह सूहुमेहिम अंग संचालेहिम यहां तक आपको इस इस पश्ट रूप से दिखाई पड़ती है इसके बाद में एव माई एहिम के अंदर जो है चार प्रकार के जो आगार है उनका समावेश किया गया है जो की इस पश्ट रूप से है जिनकी हम चर्चा इसके अर्थ में आपको बताएंगे चलिए अब हम अन्नत्थ सुत्र का प दूरूप से उचारण करते हैं